Hi guys, welcome to Concept Clarity. आज का वीडियो है circulatory system के ऊपर। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि आज की वीडियो में हम क्या पढ़ेंगे। हम पढ़ेंगे बॉडी के fluids के बारे में, फिर हम पढ़ेंगे blood और उसके कॉम्पोजिशन के बारे में। सबसे पहले आता है बॉडी के fluids. बॉडी में कौन से फ्लूइड होते हैं? देखिए, बॉडी में तीन तरह के फ्लूइड होते हैं। सबसे पहला जो सबसे कॉमन है, जिसको सब जानते हैं, वो है blood. सेकंड पे होता है आपका टिश्यू फ्लूइड और तीसरा आपका होता है लिम्फ फ्लूइड। इसके बारे में मोस्टली सब जानते हैं, ये थोड़ा सा इसके बारे में हम लोगों ने कम सुना है, तो आज हम इन तीनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले आता है blood. Blood को आप जानते ही हैं, blood बॉडी में आर्टरीज में फ्लो करता है, वेन्स में फ्लो करता है और कैपिलरीज में फ्लो करता है। इनके बारे में आर्टरीज क्या हैं, वेन्स क्या हैं, कैपिलरीज क्या हैं, इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे आगे जब हम हार्ट के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पे मैं आपको एक थोड़ा सा एक रफ ओवरव्यू दे देता हूँ कि आर्टरीज क्या हैं और वेन्स क्या हैं और कैपिलरीज क्या है। देखिए, ये आपका मान लीजिए हार्ट है, ठीक है। हार्ट ऐसा होता नहीं है, सिर्फ बनाने के लिए मैंने बनाया ऐसा, ताकि क्योंकि हम मोस्टली इसी से इसी से रिजेंबल करते हैं हार्ट को। हार्ट से जो blood पूरी बॉडी में जाता है, ठीक है, वो जाता है आर्टरीज के थ्रू। और बॉडी से, ये मान लीजिए आपकी पूरी बॉडी है, बॉडी से वापस जो हार्ट की तरफ आता है वो आता है वेन के थ्रू। इस और यहाँ पे जो बीच में इनका जो कनेक्शन होता है आर्टरीज और वेन का, वो होता है कैपिलरीज के थ्रू। समझ गए? हार्ट से जो blood बॉडी की तरफ आता है वो आता है आर्टरीज में, बॉडी से वापस जो वेन की तरफ जाता, बॉडी से वापस जो हार्ट की तरफ जाता है वो जाता है वेन के थ्रू। इसमें ऑक्सीजन का लेवल आर्टरीज में ज़्यादा होता है, इसमें ऑक्सीजन का लेवल क्या होता है, थोड़ा सा कम होता है, लेस होता है इसके कंपैरिजन में। इसमें ज़्यादा होता है आर्टरीज में ऑक्सीजन, इसमें ऑक्सीजन का लेवल वेन्स में कम होता है। यहाँ पे हार्ट से बॉडी की तरफ आता है, यहाँ पे बॉडी से वापस हार्ट की तरफ जाता है। बीच में जो उनका इंटरकनेक्शन है आर्टरीज और वेन का, वो कैपिलरीज के थ्रू होता है। कैपिलरीज काफ़ी फाइन होती हैं, काफ़ी पतली सी होती हैं। सबसे थिक होती है आर्टरीज, आर्टरीज बहुत थिक होती हैं। When arteries के कंपैरिजन में थोड़ी सी थिन होती हैं और कैपिलरीज काफ़ी ज़्यादा फाइन होती हैं, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा फाइन होती है।
तो अभी ये आपको समझ में आ गया होगा कि ब्लड किस तरीके से फ्लो करता है आर्टरीज, वेन और कैपिलरीज में। अगर नहीं भी समझ में आया है इतना डिटेल में तो उसकी टेंशन मत लीजिए, क्योंकि आगे मैं इसको डिटेल में डिस्कशन करूंगा जब हम हार्ट के बारे में पढ़ेंगे। तो पहला तो ये हो गया, आपको समझ में आ गया, एक हमारा बॉडी का फ्लूइड है ब्लड। सेकंड हमारा बॉडी का फ्लूइड होता है टिश्यू फ्लूइड। अब ये क्या होता है टिश्यू फ्लूइड? देखिए, मान लीजिए ये एक वेसल है, ठीक है, मान लीजिए आर्टरी है, ठीक है, ये एक ब्लड वेसल है। वैसे आर्टरीज में नहीं, ये मेनली काम कैपिलरीज में होता है। मान लीजिए कैपिलरी है, ठीक है। अब यहाँ पे ब्लड फ्लो कर रहा है, ब्लड में काफ़ी चीज़ें होती हैं, आपका सेल्स होते हैं, आरबीसी होते हैं, डब्ल्यूबीसी होते हैं, वाइट ब्लड सेल्स होते हैं। इनके बारे में सब अभी हम आगे डिटेल में डिस्कशन करेंगे, सिर्फ मैं अभी ओवरव्यू दे रहा हूँ आपको समझाने के लिए। अब ये एक ब्लड वेसल है, इस ब्लड वेसल में ब्लड फ्लो कर रहा है, ये देखिए ब्लड फ्लो कर रहा है ऐसे। अब इस ब्लड में आरबीसी भी हैं, डब्ल्यूबीसी भी हैं और, और भी चीज़ें हैं जो ब्लड में सारी होती हैं, प्रोटीन भी है, हार्मोन्स भी हैं, काफ़ी कुछ है। अब होता क्या है, ये तो आपकी ब्लड वेसल है, यहाँ पे होते हैं सेल, ठीक है, ये ऐसे सेल हैं, तो थोड़ा सा जो ब्लड होता है वो लीक कर जाता है बाहर, ठीक है, बाहर की तरफ आ जाता है, थोड़ा सा ब्लड बाहर की तरफ आ जाता है। ये जो बाहर ब्लड आता है, इसमें एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, इसमें आरबीसी नहीं होता। जो बाहर ब्लड आता है उसमें आरबीसी नहीं होता, और जो प्रोटीन होता है वो हाफ होता है, लगभग हाफ होता है इन कंपैरिजन उस ब्लड के जो अंदर है, ठीक है। तो ये ब्लड आ गया आपका बाहर, यहाँ पे ब्लड आ जाता है सारा। तो अब ये जो ब्लड बाहर आ गया है, ये जो सेल को सराउंड कर रहा है ब्लड, इसको हम बोलते हैं टिश्यू फ्लूइड, ठीक है। एक बार दोबारा समझा देता हूं। ब्लड वेसल है, ब्लड वेसल में ब्लड फ्लो कर रहा है, ठीक है। फिर इसमें से जो ब्लड थोड़ा लीक होके बाहर आ गया है, इस ब्लड वेसल में से, इस कैपिलरी में से जो ब्लड लीक होके बाहर आ गया है और उसने जिस सेल को जो सराउंड कर लिया, ये सेल्स हैं, ये सेल है, ये दोनों सेल हैं, इन सेल को जो ब्लड ने सराउंड किया है बाहर निकल के, इस वाले ब्लड को, इस वाले फ्लूइड को हम बोलते हैं टिश्यू फ्लूइड। डिफरेंस क्या होता है, एक तो इसमें आरबीसी नहीं होते, अंदर वाले ब्लड में आरबीसी होते हैं, और प्रोटीन हाफ होता है इन कंपैरिजन जो ब्लड इस वेसल के अंदर फ्लो कर रहा है। अब क्या होता है, ये टिश्यू फ्लूइड बाहर आया, अब ऐसा नहीं कि बाहर ही रहता है, ये फिर वापस अंदर भी चला जाता है, ठीक है, पूरा का पूरा नहीं जाता, कुछ बाहर रहता है, कुछ अंदर चला जाता है, और कुछ अराउंड टेन परसेंट एक दूसरी तरह की वेसल में फ्लो करता है जिसे हम बोलते हैं लिम्फ वेसल।
क्या बोलते हैं हम इसे? लिम्फ वेसल। तो क्या हुआ यहाँ पे, जो टिश्यू फ्लूइड था कुछ तो वापस चला गया, कुछ तो चला गया वापस इसके अंदर वेसल के, और कुछ इधर ही रह गया सेल के अराउंड, और अराउंड 10% टिश्यू फ्लूइड किसमें फ्लो कर जाता है? लिम्फ वेसल के अंदर। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट आप इस डायग्राम के थ्रू समझ सकते हैं। देखिए ये blood जा रहा है, ठीक है, ये blood फ्लो कर रहा है इस कैपिलरी के अंदर, कुछ blood क्या हुआ बाहर आ गया, और ये blood जो बाहर आया इसने सेल को सराउंड किया, तो उसको क्या बोलेंगे हम? Tissue fluid. अब कुछ टिश्यू फ्लूइड क्या हुआ वापस चला गया इस वेसल के अंदर, कैपिलरी के अंदर, और कुछ बचा हुआ 10% के अराउंड टिश्यू फ्लूइड कहाँ आ गया? इस लिम्फ वेसल के अंदर आ गया। ठीक है, तो अब तीन तरह के आपको समझ में आ गया होगा यहाँ पे फ्लूइड बन रहे हैं। एक तो आपका हो गया blood, ये कैपिलरी के अंदर, फिर एक टिश्यू फ्लूइड सेल्स के अराउंड, और फिर एक है लिम्फ फ्लूइड। लिम्फ फ्लूइड कहाँ है? लिम्फ वेसल के अंदर। ये लिम्फ फ्लूइड कहाँ से बना है? ये टिश्यू फ्लूइड ही जब फ्लो कर जाता है लिम्फ वेसल के अंदर तो उसको हम बोलते हैं लिम्फ फ्लूइड। तो तीन तरह के फ्लूइड हो गए, blood, टिश्यू फ्लूइड और लिम्फ फ्लूइड। अच्छा एक चीज और, अब इस टिश्यू फ्लूइड का यहाँ पे मेन काम क्या है? ठीक है, देखिए जो सेल्स होते हैं इनका अपना पूरा मैकेनिज्म है। ठीक है, इन सेल्स तक ये टिश्यू फ्लूइड क्या करता है? ऑक्सीजन पहुंचाता है, सारी चारों तरफ से सराउंड कर लेता है, और इन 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 तक ये पहुंचाता है ऑक्सीजन, अमीनो एसिड मतलब प्रोटीन, ग्लूकोज पहुंचाता है और फैट्स पहुंचाता है। और जितना भी इन सेल्स के अंदर ऑक्सीजन पहुंचा दी और काम की चीजें पहुंचा दी, इन सेल्स के अंदर जो खराब चीजें हैं इन सेल्स के अंदर वो वापस ले जाता है यहाँ से। ठीक है, रिमूव क्या करता है? CO2 और and other waste material from cells. तो ये काम है टिश्यू फ्लूइड का। अब देखते हैं लिम्फ फ्लूइड के बारे में। देखिए लिम्फ फ्लूइड जैसे मैंने आपको बताया ये लिम्फ वेसल्स के अंदर फ्लो करता है। ठीक है, और लिम्फेटिक ऑर्गन्स होते हैं जिसे हम बोलते हैं स्प्लीन, जैसे कि एग्जांपल टॉन्सिल्स। ठीक है, जैसे ये आप एक पिक्चर देख सकते हैं, इसमें पूरा ये जो पूरा सिस्टम बनता है लिम्फ फ्लूइड का, इसको बोलते हैं लिम्फेटिक सिस्टम। इसके बारे में बहुत डिटेल में नहीं है आपके सिलेबस में, लेकिन एक ओवरव्यू आपको पता होना चाहिए। तो ये जो लिम्फेटिक सिस्टम है ये पूरा लिम्फ फ्लूइड के उससे ही बना हुआ है। तो ये आप देख सकते हो इस पिक्चर में दिखाया गया लिम्फेटिक सिस्टम। ये टॉन्सिल्स हैं, ये थाइमस है, ये स्प्लीन है। ठीक है, यहाँ पे इनके अंदर ये आपको लिम्फ फ्लूइड मिलेगा और ये लिम्फ वेसल्स के अंदर होता है। ठीक है, लिम्फेटिक ऑर्गन्स के अंदर होता है और लिम्फ वेसल्स के अंदर ये लिम्फ फ्लूइड होता है। ठीक है, हम अराउंड तीन लीटर लिम्फ फ्लूइड बनाते हैं पर डे। एवरी डे हम तीन लीटर के अराउंड लिम्फ फ्लूइड बनाते हैं। अच्छा एक चीज बता दूं, blood आपको पता होगा बाई डायरेक्शनल होता है। Blood बाई डायरेक्शनल मतलब एक तो हार्ट से बॉडी की तरफ फ्लो करता है, फिर वापस बॉडी से हार्ट की तरफ फ्लो करता है, तो ये हो गया बाई डायरेक्शनल। लेकिन जो लिम्फ फ्लूइड है वो खाली बॉडी से हार्ट की तरफ फ्लो करता है, ये यूनिडायरेक्शनल होता है।
ठीक है। उसके बाद फिर लिम्फ नोड्स भी होते हैं। लिम्फ नोड्स का क्या काम होता है, जितना भी हमारी बॉडी में जैसे कि ये बैक्टीरिया है, वायरस है, इन सबको ये लिम्फ नोड ट्रैप कर लेते हैं। कैंसर सेल्स हैं और जो भी अनवांटेड सब्सटेंस है, इनको ये लिम्फ नोड्स, ये लिम्फ नोड्स हैं, ये लिम्फ नोड्स क्या कर लेते हैं, लिम्फेटिक सिस्टम में जगह जगह पे लिम्फ नोड्स होते हैं। ये बैक्टीरिया, वायरस, कैंसर सेल और अनवांटेड सब्सटेंसेस को ट्रैप कर लेते हैं और इनको हमारी बॉडी से सेफली एलिमिनेट कर देते हैं, हमारी बॉडी से सेफली बाहर निकाल देते हैं। तो ये काम है, इस पूरी तरीके से इस तरह से लिम्फेटिक सिस्टम काम करता है। तो आपको क्लियर हो गया होगा, तीन तरह के बॉडी में फ्लूइड हैं, एक ब्लड है, एक टिश्यू फ्लूइड है, तीसरा लिम्फ फ्लूइड है। अब हम पढ़ेंगे ब्लड के बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट ब्लड ही है। अब देखिए, पहली चीज, ब्लड कभी भी स्टेशनरी नहीं होता, ब्लड हमेशा मूव करता है, कभी भी रुका हुआ नहीं होता, हमेशा मूव करता है, ठीक है। फिर आर्टरीज में जो ब्लड होता है वो होता है ब्राइट रेड कलर का, वेन्स में जो होता है वो होता है डार्क रेड कलर का। देखिए, ये मान लीजिए आपका हार्ट है, हार्ट से जो ब्लड बॉडी की तरफ फ्लो करता है वो फ्लो करता है आर्टरी में, और जो बॉडी से वापस फ्लो करता है हार्ट की तरफ वो फ्लो करता है वेन में, ठीक है, वेन में फ्लो करता है। ये जो ब्लड होता है हार्ट से बॉडी की तरफ जो आता है आर्टरी में, इसमें ऑक्सीजन का लेवल ज्यादा होता है, ऑक्सीजन का लेवल ज्यादा होता है। और जो बॉडी से वापस हार्ट की तरफ जाता है उसमें ऑक्सीजन का लेवल क्या होता है, लेस होता है। लेस किसके कंपैरिजन में लेस, आर्टरी के कंपैरिजन में लेस। अच्छा, बहुत से लोग ये सोचते हैं कि वेन में ऑक्सीजन का लेवल होता ही नहीं है, ऑक्सीजन वेन में होती ही नहीं है। ये बिल्कुल गलत है। वेन में ऑक्सीजन होती है लेकिन आर्टरी के कंपैरिजन में कम होती है, ठीक है। तो अब इसमें ऑक्सीजन ज्यादा है, इस वाले ब्लड वेसल में आर्टरीज में ऑक्सीजन ज्यादा है, इसलिए इसका कलर होता है ब्राइट रेड। इसमें ऑक्सीजन का लेवल कम है इसलिए डार्क रेड दिखाई देता है। ये आप देख सकते हो पिक्चर, ये आर्टरी का ब्लड है, इसे हम ऑक्सीजनेटेड ब्लड भी बोलते हैं जो आर्टरी में होता है। और ये वाला जो ब्लड है जिसमें ऑक्सीजन का लेवल कम है, इसे हम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड भी बोलते हैं। इसका कलर आप देख सकते हो, ये डार्क रेड है, ये वेन्स का है, ठीक है, ये वेन का है और ये आपका आर्टरी का है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कलर का डिफरेंस है। एक एडल्ट में अराउंड पाँच से छह लीटर के आसपास ब्लड होता है, ठीक है, अराउंड फाइव टू सिक्स लीटर का ब्लड हमारे अंदर होता है। ब्लड का टेस्ट होता है सॉल्टिश, क्योंकि ये थोड़ा सा एल्कलाइन होता है। पीएच इसका 7.4 है, 7.4 पीएच का मतलब होता है एल्कलाइन। अगर पीएच आपका 7 है तो that means जो इसका ये न्यूट्रल है, ठीक है। पीएच अगर 7 मतलब होता है न्यूट्रल, तो यहाँ पे पीएच आपका ब्लड का है 7.4, that means it is alkaline. तो थोड़ा सा ये सॉल्टिश होता है टेस्ट में। अब आगे देखते हैं ब्लड बना किस चीज से, ब्लड की कॉम्पोजिशन क्या है। देखिए ब्लड मेनली दो चीजों से बना है, एक तो होता है आपका प्लाज्मा, दूसरा है आपके ब्लड के सेल्स।
प्लाज्मा मेनली होता है आपका 60 परसेंट ब्लड में, ब्लड का 60 परसेंट प्लाज्मा ही है, बाकी बचा हुआ अराउंड 40 परसेंट क्या है, ब्लड के सेल्स हैं। अब पहले हम पढ़ते हैं प्लाज्मा के बारे में। देखिए वही है, प्लाज्मा क्या चीज है, ब्लड का जो भी फ्लूइड वाला पार्ट है, जो भी लिक्विड वाला पार्ट दिखाई देता है आपको ब्लड का, वो प्लाज्मा है, ठीक है। ये देखिए, ये लाइट येलो कलर का होता है, ये प्लाज्मा है, ये है प्लाज्मा। ये पिक्चर में आप देख रहे हैं येलो कलर का, ये प्लाज्मा है, ये लिक्विड पार्ट है ब्लड का, जो फ्लूइड पार्ट है ब्लड का, उसको प्लाज्मा बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या क्या होता है, इसके अंदर हमारा पानी होता है, तभी फ्लूइड पार्ट है। फिर प्रोटीन्स होते हैं इसके अंदर, अमीनो एसिड्स, ठीक है, ये सारे इस ब्लड के अंदर ही होते हैं। सॉल्ट होते हैं, जैसे NaCl, आप नमक खाते हैं NaCl, ऐसी ब्लड में भी होता है NaCl। फिर हार्मोन्स आपके जितने भी होते हैं, हार्मोन्स केमिकल मैसेंजर होते हैं, ये बताते हैं किसको मैसेज लेके जाते हैं, केमिकल मैसेंजर, किसको क्या करना है, ठीक है। तो हार्मोन्स भी आपके सारे प्लाज्मा में होते हैं। यूरिया भी एक तरीके का वेस्ट प्रोडक्ट है, ये भी प्लाज्मा में होता है। तो येलो कलर का होता है प्लाज्मा, 60% ब्लड इसी से बना है। बाकी बचा 40% क्या है, ब्लड सेल। अब ये ब्लड सेल क्या है, ये जैसे कि red blood cell, white blood cell, platelets, इनके बारे में भी डिटेल में आगे पढ़ेंगे। तो ये सब बनाते हैं बचा हुआ 40%। ये आप पिक्चर देख सकते हो, देखिए अराउंड 55-60% येलो वाला क्या है, प्लाज्मा। फिर बचा हुआ 40-45% क्या है, वही सेल्स हैं, ठीक है। अब इन सेल्स में से भी मेनली रेड ब्लड सेल हैं, ये देखिए लाल रंग का दिखाई दे रहा है, ठीक है। फिर जो बाकी बचा हुआ एक परसेंट से भी कम जो सेल हैं वो क्या है, व्हाइट ब्लड सेल और प्लेटलेट्स, ठीक है। तो ब्लड किससे बना है, दो पार्ट से, पहला प्ला, ये प्लाज्मा है, दूसरा क्या है, सेल्स। सेल्स में भी सबसे ज्यादा कौन से हैं, 45% रेड ब्लड सेल हैं, एक परसेंट से भी कम क्या है, व्हाइट ब्लड सेल और प्लेटलेट्स। I hope ये क्लियर हो गया होगा कॉन्सेप्ट। अब आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले देखते हैं रेड ब्लड सेल क्या होते हैं। देखिए रेड ब्लड सेल जो है, नाम इसका एक और भी होता है जिसको बोलते हैं आर्थ्रोसाइट्स। आर्थ्रोसाइट क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जो वर्ड है आर्थ्रो, इसका मतलब ये है रेड, ठीक है। साइट्स मतलब होता है सेल एक तरीके से, तो रेड कलर के हैं, रेड ब्लड सेल बोला जाता है। इनका दूसरा नाम आर्थोसाइट भी है, आर्थोस का मतलब होता है रेड। फिर इनका स्ट्रक्चर देखिए कैसे है, ये साइड से बाई कॉनकेव है, ठीक है, मतलब कॉनकेव टाइप के। अगर आपने फिजिक्स में पढ़ा हुआ है कॉन्वेक्स और कॉनकेव तो आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा। यहाँ पे इनका स्ट्रक्चर बाई कॉनकेव है, बीच में फ्लैट है, साइड में उठे हुए हैं इस तरह से, ठीक है। ये मेनली इसलिए होता है इस तरीके से क्योंकि सरफेस एरिया इसका बढ़ जाए और ये ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन एब्जॉर्ब कर पाए। अब इसके बारे में आगे देखेंगे ऑक्सीजन का क्या फंडा है यहाँ पे। एक एडल्ट मेल में अराउंड 5 मिलियन रेड ब्लड सेल होते हैं और एडल्ट फीमेल में around 4.5 million red blood cell होते हैं। वन मिलियन होता है 10 लाख, यानी कि 50 लाख रेड ब्लड सेल हैं एक एडल्ट मेल में। और एडल्ट फीमेल में है 4.5 यानी कि 45 lakhs per cubic mm of blood. अब थोड़ा सा इसके बारे में और देखते हैं आगे। रेड ब्लड सेल बनते कहाँ हैं? ये बनते हैं मैरो ऑफ लॉन्ग बोन्स में। मैरो क्या होता है? मैरो ऑफ लॉन्ग बोन्स क्या है? ये देखिए पिक्चर आप देख रहे हैं, ये एक बोन है, एक हड्डी है, इसमें अंदर ये जो खाली जगह है इसमें ये देखिए ये है रेड, ये बोन मैरो आपका, ठीक है। फ्लेक्सिबल होता है, काफी सॉफ्ट सा स्पॉन्जी सा होता है। तो इस तरीके से ये जो आपका बोन है उसके अंदर ये थोड़ा सॉफ्ट सा स्पॉन्जी सा फ्लेक्सिबल सा ये आपका बोन मैरो है, ठीक है। तो जो आपकी बोन्स हैं, रिब्स की बोन है, ये चेस्ट की जो ब्रेस्ट बोन है आपकी, यहाँ पे ये मेनली प्रोड्यूस होता है। जितनी भी ज़्यादातर लॉन्ग बोन्स है ना, उनके ये खाली स्पेस में ऐसे बोन मैरो में यहाँ पे रेड ब्लड सेल क्या होते हैं, प्रोड्यूस होते हैं। फिर रेड ब्लड सेल में ना तो कोई न्यूक्लियस होता है, ना तो कोई माइटोकॉन्ड्रिया है, ना ही कोई एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। अब ये चीज़ें क्या हैं, अगर इसके बारे में आपको नहीं पढ़ा तो पता तो आप नाइन्थ का मेरा बायो का वीडियो देख सकते हैं, मैंने काफ़ी डिटेल में समझाया है कि सेल का, सेल के अंदर ये सब चीज़ें क्या होती हैं, न्यूक्लियस क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या होता है। रेड ब्लड सेल्स में तीनों चीज़ें नहीं होती हैं, ठीक है। रेड ब्लड सेल जब हम सोते हैं तो उस टाइम 5% कम हो जाता है और फिजिकल एक्टिविटी और प्रेगनेंसी के टाइम पे रेड ब्लड सेल बढ़ जाता है, ठीक है। जो लोग हाइट पे रहते हैं, सी लेवल से 4200 मीटर की हाइट पे रहते हैं मिनिमम, मतलब जो लोग ज़्यादातर आपको पहाड़ी लोग मिलेंगे, जो पहाड़ों में मिलेंगे आपको, उनका रेड ब्लड सेल 30% के आसपास बढ़ जाता है, ठीक है। रेड ब्लड सेल की जो एवरेज लाइफ है वो है 120 डेज, 120 डेज इनकी एवरेज लाइफ है। और ये इनका डिस्ट्रक्शन कहाँ होता है? इनका डिस्ट्रक्शन होता है हमारे ऑर्गन्स में, स्प्लीन में, लिवर में और बोन मैरो के अंदर। फिर कितने रेड ब्लड सेल डिस्ट्रॉय होते हैं डेली? अराउंड 1% के आसपास red blood cell daily destroy होते हैं। अब रेड ब्लड सेल का जो सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वो है हीमोग्लोबिन। वो क्या चीज है? वो है हीमोग्लोबिन। अब हीमोग्लोबिन क्या चीज है? देखिए ये है red blood cell. Red blood cell का जो असली काम है अगर आप, आपको बताऊं तो वो है ऑक्सीजन को कैरी करना, ऑक्सीजन को कैरी करना, ऑक्सीजन को कैरी करता है ये। लेकिन इसके अंदर एक एक चीज है जो इस ऑक्सीजन को कैरी करती है जिसको हम बोलते हैं हीमोग्लोबिन, ठीक है। हीमोग्लोबिन मेनली एक प्रोटीन मॉलिक्यूल है। अभी उस, उस डेप्थ, उस चीज के ऊपर नहीं जा रहा मैं, बस आप ये समझ लीजिए कि रेड ब्लड सेल के अंदर एक ऐसी चीज है जो ऑक्सीजन कैरी करती है जिसको हम बोलते हैं हीमोग्लोबिन। अब हीमोग्लोबिन क्या होता है? हीमोग्लोबिन आपका बनता है दो चीजों से। ये आपका है हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन बना है आपका दो चीज़ों से, एक उसमें होता है आपका आयरन, इसके दो पार्ट हैं, एक आपका आयरन का पार्ट है और दूसरा पार्ट होता है हीमोग्लोबिन में प्रोटीन का पार्ट। तो आयरन का जो पार्ट है उसे तो बोलते हैं हेम, ठीक है, ये जो, ये जो आपका हेमो है समझ लीजिए, ये हेम आपका आयरन वाला पार्ट है, प्रोटीन कौन सा है, ग्लोबिन वाला। तो इन दोनों से मिलके हीमोग्लोबिन बना है, एक, एक पार्ट आयरन है, एक पार्ट आपका प्रोटीन है। इस आयरन वाले पार्ट में हीमोग्लोबिन के यहीं पे आके ऑक्सीजन क्या होती है, अटैच होती है, और इसी की वजह से ये जो हेम वाला पार्ट है, आयरन पार्ट है, इसी की वजह से जो ब्लड का कलर है वो है रेड, ठीक है। ब्लड का कलर जो रेड है वो हीमोग्लोबिन के आयरन वाले पार्ट की वजह से ही है। यहाँ पे ऑक्सीजन आके अटैच होती है, इस आयरन वाले पार्ट में ही ऑक्सीजन, ऑक्सीजन आके आपकी अटैच होती है, फिर इसी की वजह से आपको ब्लड का कलर जो है रेड दिखाई देता है, ठीक है। तो it combines with haemoglobin, combines with oxygen to form oxy haemoglobin. ये देखिए हीमोग्लोबिन का मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल में देखिए ये ऑक्सीजन आके अटैच हुई है, ये आयरन यहाँ पे है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स हैं, ये ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स हीमोग्लोबिन में अटैच हो गए हैं आके, आयरन वाले पार्ट से आके अटैच हो जाते हैं। फिर मैंने आपको बताया था वही जो हेम वाला पार्ट है, जो आयरन वाला पार्ट है हीमोग्लोबिन का, उसी की वजह से ब्लड का रेड कलर होता है। <clears throat> तो गाइज आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो kindly subscribe to this channel और थैंक्स फॉर वॉचिंग। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Have a nice day, bye bye, take care.